इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें. इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि इस से आपके लक्षन और अधिक खराब हो सकते हैं. इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफेक् इस दवा से आपको चक्कर या नींदा सकती है. इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइब या ऐसा कोई काम ना करें जिसमें मानसिक फोकस की आवश्यक्ता होती है. यदि आपको किड्नी, प्रिदे, लिवर की क यह दवा आपके ब्लड प्रेश को बढ़ा सकती है. इसलिए इसकी नियमित रूप से निग्रानी करना बेहतर होता है और अगर आपको इससे परेशानी हो रही तो अपने डॉक्टर से बात करें. एक डिसॉर्डर है जो एक व्यक्ति को आवेगी, बेचैन बनाता है, ध्यान के इंद्रित करने या एक आगरता में कठिनाई पैदा करता है, और व्यवहार संबंधी समस्याएं पैदा करता है. एकसेप्टा 10 टेबलेट आपको इन लक्षनों को सुधारने में मदद करता है साथ ही आपको अधिक सतर्क और उर्जावान बनाता है. यह A, D, H, D के इलाज के लिए सबसे असरदार दवा है, यह व्यवहार में सुधार करता है और जीवन की गुनवत्ता को बढ़ाता है. एकसेप्टा के सामान्य साइड एफेक्ट, सिर दर्द, मिचली आना, उल्टी, नींद आना, भूख में कमी, पेट में दर्द, प्रिदे गती बढ़ना, हाई बलड प्रेश, एकसेप्टा टेबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी क अपने डॉक्टर से सलाह लें, इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं, एकसेप्टा दस टेबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तै समय पर लिया जाए, वीडियो को पूरा देखन के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद